Hello friends, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ मुरमुरे की एक बहुत ही टेस्टी सी और बहुत ही क्रिस्पी सी recipe शेयर करने जा रही हूँ, जो शायद ही इसके पहले आपने कभी बनाई होगी। क्योंकि अक्सर हम क्या करते हैं कि मुरमुरे का तो हम भेल वगैरह बना लेते हैं, डोसा वगैरह भी बना लेते हैं, बट ये recipe शायद ही आपने इससे पहले कभी ट्राई की हो। तो चलिए देर नहीं करते हैं और वीडियो स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक कटोरी मुरमुरा ले लिया है और इसको अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे एक मिक्सर जार लेंगे और इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसको अब हम ऐसे ही ब्लेंड कर लेंगे। मतलब इसका हमें पाउडर बनाना है, चूरा बनाना है। तो ये देखिए, इसका पाउडर बन के रेडी है। थोड़ा बहुत अगर ऐसे मुरमुरा रह भी जाता है तो कोई फ़र्क नहीं है, उससे और अच्छा क्रंच ही आएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मुरमुरा तो हमारा अच्छे से रेडी हो गया है। और उसके बाद अब हम यहाँ पे तीन उबले हुए आलू लिए हैं, जिसको मैंने अच्छे से छील लिया था और उबाल लिया था। और इसके बाद इसको हम बारीक वाले ग्रेटर से कद्दूकस कर लेंगे, अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप चाहें ना तो आलूओं को मैश भी कर सकते हैं और ये तीन मीडियम साइज़ के आलू इनफ होते हैं दो लोगों के लिए नाश्ता बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे तो हमारे आलू अच्छे से ग्रेट हो गए और इसके बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये जो हम मुरमुरे का चूरा बना के रखे थे ना, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और उसके बाद फिर थोड़ा सा इसमें हम करी पत्ता ऐड करेंगे, जिसको मैंने बारीक ऐसे कट कर लिया है, वो हम इसमें डाल देंगे। इसका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। और उसके बाद मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, जैसे हम पकौड़ी वगैरह के लिए कट करते हैं ना, उसी तरह कट करके लंबे लंबे स्लाइस में। और इसको हम थोड़ा सा हाथों से अच्छे से मैश कर लेंगे। तो मैश करने से क्या होगा कि जो प्याज के हमारे लच्छे हैं ना, अच्छे से खुल जाएंगे। और इसके बाद फिर हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया, और यहाँ पे आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे ऐड किया है ये कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ पे दो से तीन बड़े चम्मच आप कॉर्नफ्लोर ऐड कर दीजिए, जिससे ना नाश्ते में और अच्छा क्रंच आएगा। तो यहाँ पे तीन बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे कॉर्नफ्लोर ऐड कर दिया और उसके बाद एक चम्मच मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया है। तो आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिएगा। फिर यहाँ पे मैंने डाल दिया है आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, जिससे इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा। और उसके बाद फिर हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा जीरा। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है आधे चम्मच साबुत जीरा। और उसके बाद फ्रेंड्स हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला। तो यहाँ पे हम एक चम्मच इसमें डाल देंगे गरम मसाला। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, गरम मसाला भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है।
और ये सब डालने के बाद फिर हम एक चम्मच डाल देंगे भर के ये लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच लाल मिर्च डाल दी क्योंकि मैंने यहाँ पे हरी मिर्च का यूज़ नहीं किया है तो एक चम्मच भर के डाला है। और अगर आप हरी मिर्च का यूज़ करें तो थोड़ा सा कम कर सकते हैं या स्किप कर सकते हैं। और इन सबको हम बढ़िया से अच्छे से मैश कर लेंगे। और ये बिल्कुल अच्छे से मैश हो जाता है क्योंकि आलू में तो ऑलरेडी मॉइस्चर होता है तो पानी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है और अच्छे से बिल्कुल डो फॉर्म में आ जाता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने अच्छे से मैश कर लिया है, बिल्कुल मिक्स हो गया है ना अच्छे से, ये बिल्कुल डो फॉर्म में आ जाता है। और यहाँ पे आप चाहे तो एक आध चम्मच ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। और ये हमारा ये मिक्सचर है वो बन के रेडी हो जाएगा। तो उसके बाद फिर हम थोड़ा सा हाथों पे तेल लगा लेंगे और उसके बाद एक छोटा छोटा सा पोर्शन लेंगे। और उसके बाद ये देखिए मैंने ऐसे हाथों से ऐसे रोल कर लिया है, तो इसको हम ना थोड़ा सा सिलेंडर शेप देंगे और आप चाहे तो गोल गोल भी ऐसे बना सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने बना लिया है और इसी तरह से एक छोटा सा पोर्शन और मैंने ले लिया है। इसी तरह से पहले आप हाथों से अच्छे से दबा के राउंड शेप बना लीजिए, उसके बाद हल्का सा इसको ऐसे सिलेंडर शेप में बना के और दोनों साइड से हल्का सा ऐसे दबा दीजिए। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह से बना लेंगे सारे नाश्ते को हम। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो प्याज ऊपर से ये चिपकता है ना और उसके बाद जब ये फ्राई होता है तो बहुत ही उसका अच्छा टेस्ट आता है। और ये देखिए ये हमारे नाश्ते बन के रेडी हो गए हैं और इनको अब हम फ्राई करते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर दिया था और तेल हमारा बिल्कुल अच्छे से गर्म हो गया है। तो एक एक करके हम इसमें सारे नाश्ते को डाल देंगे। जितना हमारा आ जाएगा कढ़ाई में उतना हम नाश्ता एक एक करके इसमें डाल देंगे और इसको हम हाई फ्लेम पे ही फ्राई होने देंगे। फ्लेम को हमें लो नहीं करना है, हाई फ्लेम पे हमें अच्छे से इसको फ्राई होने देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसको जब आप थोड़ा सा नीचे से चेंज हो जाए कलर ना, थोड़ा सा सिक जाए, अच्छे से फ्राई हो जाए, फिर आप इसको पलट लीजिएगा। तो ये देखिए अभी तो यहाँ पे अच्छे से नहीं सिका है, थोड़ा टाइम लगेगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसका कलर ये अच्छे से प्रॉपर फ्राई हो गया है। तो अभी हम इसको और थोड़ी देर तक अच्छे से फ्राई होने देते हैं, फिर हम इसको एकदम क्रिस्प होने तक, जब तक थोड़ा सा ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता ना, तब तक हम इसको फ्राई होने देंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसका कलर कितना अच्छा आया है, लग रहा है ना बिल्कुल क्रिस्पी सा। तो बस इसको हम इस स्टेज पे निकाल लेते हैं और ये हमारा टेस्टी सा नाश्ता रेडी हो जाएगा। तो इसको हम निकाल लिए और उसके बाद इसी तरह से मैंने यहाँ पे सेकेंड बैच भी डाल दिया है नाश्ते का और इसी तरह से हम दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही सिंपल सी recipe है और अक्सर ही सबके घर में मुरमुरा होता है, फटाफट कुछ शाम में मन करे खाने का ना, तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे दूसरा बैच भी हमारा रेडी हो गया है और ये देखिए फाइनल इसका लुक कितना अच्छा आया है, लग रहा है ना एकदम टेस्टी सा, क्रिस्पी सा। तो फ्रेंड्स, ये recipe कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.